Hello everyone, welcome to HVS studies. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कवर करेंगे फादर ऑफ डिफरेंट फील्ड से रिलेटेड। इस टॉपिक के ऊपर टॉप 50 क्वेश्चंस रहेंगे इस वीडियो में। जो ये टॉपिक रहेगा, जितनी भी डिफरेंट फील्ड्स रहेंगी, अलग अलग फील्ड्स रहेंगी, उनके जो फादर रहेंगे, उनके फादर किसको कहा जाता है, उनके जनक किसको कहा जाता है, ये टॉपिक रहेगा जो कि इस वीडियो में कवर करा जाएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। जितने भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स रहेंगे, सभी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स के लिए वीडियो काफी इंपॉर्टेंट रहेगी, तो वीडियो को आप स्टार्टिंग से एंड तक देखें क्योंकि इससे रिलेटेड क्वेश्चंस एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, who is known as the father of Indian railways. तो फादर ऑफ इंडियन रेलवेज किसको कहा जाता है? तो आपका आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का लॉर्ड डलहौजी। लॉर्ड डलहौजी रहेंगे जिनको फादर ऑफ इंडियन रेलवेज कहा जाता है। डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स जो है वो भी किसके द्वारा दिया गया था? तो वो लॉर्ड डलहौजी के द्वारा ही दिया गया था। तो इनको फादर ऑफ इंडियन रेलवेज बोलते हैं। Who is known as the father of mobile phone. तो मोबाइल फोन का फादर किसको कहा जाता है? मोबाइल फोन अब काफी ज्यादा यूज किए जाते हैं सभी के द्वारा, तो इसका फादर जनक किसको कहा जाता है? तो आपका आंसर हो जाएगा मार्टिन कूपर। मार्टिन कूपर के द्वारा इन्वेंशन करी गई मोबाइल फोन्स की, तो इनको फादर ऑफ मोबाइल फोन के नाम से जाना जाता है। Who is known as the father of modern Indian arts. तो मॉडर्न इंडिया आर्ट जो है, जो इंडिया की मॉडर्न आर्ट है, उसके फादर किसको कहा जाता है? तो आपका आंसर हो जाएगा राजा रवि वर्मा। राजा रवि वर्मा रहेंगे जिनको father of modern Indian arts के नाम से जाना जाता है। Who is known as the father of Indian unrest. तो ये क्वेश्चन काफी ज्यादा एग्जाम्स में आपका पूछा जाता है, बेसिक क्वेश्चन रहता है, ज्यादातर सबको इसका आंसर पता होगा। हमारा आंसर हो जाएगा बाल गंगाधर तिलक। बाल गंगाधर तिलक को फादर ऑफ इंडियन अनरेस्ट के नाम से भी जाना जाता है। Who is known as the father of modern Olympics. तो मॉडर्न ओलंपिक के नाम से किसको जाना जाता है? तो आपका आंसर हो जाएगा Pierre de Coubertin. Pierre de Coubertin को फादर ऑफ मॉडर्न ओलंपिक बोला जाता है। Who is known as the father of Indian cinema. Indian cinema का फादर किसको कहा जाता है? इनके नाम पे ही जो सिनेमा का हाईएस्ट ऑनर है वो भी दिया जाता है। तो क्या रहेगा इनका नाम? तो हमारा आंसर हो जाएगा दादा साहिब फाल्के। और दादा साहिब फाल्के अवार्ड ही रहेगा इंडिया का, जो कि हाईएस्ट ऑनर है आपकी सिनेमा की फील्ड का। ये आपको ध्यान रखना है, एग्जाम्स में ये क्वेश्चन भी आपसे पूछा जाता है। अगले क्वेश्चन पे बढ़ने से पहले हम आपको बताना चाहते हैं, STATIC GK की एक टॉपिक वाइज ई बुक हमारे द्वारा लॉन्च करी गई है, जो कि सिर्फ आपको सिक्सटी नाइन रुपीज में प्रोवाइड कराई जा रही है। इंपॉर्टेंट क्यों रहेगी? क्योंकि इसमें 14 से 15 टॉपिक्स कवर किए गए हैं, जिसमें स्टैटिक के टॉपिक्स भी रहेंगे, साथ साथ में 2021 के करंट अफेयर के टॉपिक्स भी रहेंगे। आप नेम देख सकते हैं, सभी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो तो लिंक डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड किया गया है, आप डिस्क्रिप्शन में जाकर इसको बाय कर सकते हैं। अगर पेमेंट करने के बाद कुछ इशू आता है डाउनलोडिंग में, तो नीचे हमारी जीमेल आईडी है, आप इस पर डायरेक्टली मेल कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा, Who among these is known as the father of astronomy? तो फादर ऑफ एस्ट्रोनॉमी जो खगोल विज्ञान है उसके पिता किसको कहा जाता है? मतलब विज्ञान जो है, एस्ट्रोनॉमी जो है उसके पिता, फादर ऑफ एस्ट्रोनॉमी किसको कहा जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा निकोलस कोपेर्निकस। निकोलस कोपेर्निकस को फादर ऑफ एस्ट्रोनॉमी, विज्ञान के पिता कहा जाता है। Who is known as the father of numbers? तो संख्याओं का जनक, फादर ऑफ संख्या जो है, फादर ऑफ नंबर्स का किसको कहा जाता है? तो आपका आंसर हो जाएगा पाइथागोरस। पाइथागोरस आपको पता होगा, पाइथागोरस मैथ से रिलेटेड होता है, संख्या जो हो गई, नंबर्स हो गए, उनसे रिलेटेड आपका हो जाता है पाइथागोरस, इसके फाउंडर रहेंगे फादर ऑफ नंबर्स के। Who is known as the father of modern computer? तो मॉडर्न कंप्यूटर के फादर, आधुनिक जो कंप्यूटर है उसके पिता किसको कहा जाता है? तो आपका आंसर हो जाएगा एलन टरिंग। एलन टरिंग को फादर कहा जाता है मॉडर्न कंप्यूटर का, आधुनिक कंप्यूटर का। Who is known as the father of the Indian constitution? तो इस क्वेश्चन का आंसर हर कोई इजीली आंसर कर सकता है कि फादर ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, भारतीय संविधान जो है उसका जनक, उसका फादर किसको कहा जाता है? और इनके द्वारा ही जो हमारा आर्टिकल 32 है उसको सोल कहा गया था इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का। तो आप आसानी से आंसर कर सकते हैं doctor Bhimrao Ambedkar. Doctor B R Ambedkar रहेंगे, भीमराव अंबेडकर, इनको फादर ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन कहा जाता है। Who is known as the father of modern education? तो आधुनिक शिक्षा, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मॉडर्न एजुकेशन का फादर, जनक किसको कहा जाता है? तो आपका आंसर हो जाएगा जॉन एमोस कोमेनियम। तो जॉन एमोस, इनको फादर ऑफ मॉडर्न एजुकेशन के नाम से जाना जाता है। Who is called the father of email and is credited with its invention? तो आपसे एग्जाम्स में काफी बार पूछा जाता है कि who is known as the inventor of email, email जो है उसकी खोज किसके द्वारा करी गई और उनको ही फादर ऑफ ईमेल भी बोला जाता है। तो उनका नाम क्या रहेगा? तो उनका नाम है रे टॉमलिंसन। रे टॉमलिंसन रहेंगे जिनको कि फादर ऑफ ईमेल और इन्वेंटर ऑफ ईमेल के नाम से इनको जाना जाता है। Who is known as the father of internet? तो इंटरनेट जो रहेगा उसका जनक, उसके फादर किसको कहा जाता है? तो आपका आंसर है विंट सर्फ। विंट सर्फ को फादर ऑफ इंटरनेट, तो इंटरनेट जो होता है सर्फिंग करने के लिए यूज किया जाता है, इसलिए सर्फ जो रहेंगे उनको फादर ऑफ इंटरनेट बोला जाता है। इनके द्वारा ही इन्वेंशन करी गई थी इंटरनेट की। Who among the following is known as the father of blood circulation? ये एग्जाम के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जो रक्त संचार होता है उसका जनक किसको कहा जाता है? तो आपका आंसर हो जाएगा विलियम हार्वे। विलियम हार्वे को फादर ऑफ ब्लड सर्कुलेशन, रक्त संचार के जनक के नाम से जाना जाता है।
Who is known as the father of geography? तो भूगोल के जनक, भूगोल के फादर किसको कहा जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का इरेटोस्थेंस। इराटोस्थेंस जो रहेंगे इनको फादर ऑफ ज्योग्राफी के नाम से जाना जाता है। Who is known as the father of missile programme? तो ये भी क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रहता है। जो इंडियन मिसाइल प्रोग्राम रहेगा उसका फादर किसको कहा जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा एपीजे अब्दुल कलाम। एपीजे अब्दुल कलाम एक साइंटिस्ट भी रहेंगे इंडिया के, इनको फादर ऑफ मिसाइल प्रोग्राम कहा जाता है। Who is the father of economics? तो अर्थशास्त्र के जनक, फादर ऑफ इकोनॉमिक्स किसको कहा जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा एडम स्मिथ। एडम स्मिथ को फादर ऑफ इकोनॉमिक्स के नाम से भी जाना जाता है। ये क्वेश्चन भी एग्जाम्स में काफी बार पूछा जा चुका है। Who is known as the father of relativity? तो रिलेटिविटी के फादर, रिलेटिविटी के जनक किसको कहा जाता है? ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है। और रिलेटिविटी की जो खोज है, जो थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी है, वो किसके द्वारा दी गई? तो उससे आप अनुमान लगा सकते हैं, हमारा आंसर है Albert Einstein. Theory of relativity दी गई थी एल्बर्ट आइंस्टाइन के द्वारा, तो इनको ही फादर ऑफ रिलेटिविटी कहा जाता है। Who is known as the father of telephone? तो टेलीफोन का फादर किसको कहा जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा Alexander Graham Bell. Alexander Graham Bell को टेलीफोन का जनक, फादर कहा जाता है। Who is the father of DNA fingerprints? तो डीएनए फिंगरप्रिंटिंग के फादर किसको कहा जाता है? ये क्वेश्चन भी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा आपका। तो हमारा आंसर हो जाएगा एलेक जेफरीज। एलेक जेफरीज को फादर ऑफ डीएनए फिंगरप्रिंट के नाम से भी जाना जाता है। Who is known as the father of Marvel comic books? तो मार्वल कॉमिक बुक्स के फादर, जनक किसको कहा जाता है? तो आपका आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का स्टैनली। स्टैनली को फादर कहा जाता है मार्वल कॉमिक बुक का। Who is known as the father of Indian comic book? तो पीछे मार्वल कॉमिक बुक पूछा गया था, यहां पे पूछा जा रहा है इंडियन कॉमिक बुक। तो आपका आंसर हो जाएगा अनंत पाई। अनंत पाई को फादर कहा जाता है इंडियन कॉमिक बुक का, और मार्वल कॉमिक बुक के रहेंगे आपके Stan Lee. Who is the father of anatomy? ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट रहता है एग्जाम्स के लिए। फादर ऑफ एंटोनॉमी किसको कहा जाता है? तो हमारा आंसर है एंड्रुअस वेसिलियस। एंड्रुअस वेसिलियस को फादर ऑफ एनाटॉमी के नाम से भी जाना जाता है। Who is the father of modern chemistry? तो मॉडर्न केमिस्ट्री के पिता, मॉडर्न केमिस्ट्री के जनक कौन रहेंगे? तो हमारा आंसर हो जाएगा एंटोन लेवोसियर। एंटोन लेवोसियर रहेंगे, जिनको कि फादर ऑफ मॉडर्न केमिस्ट्री के नाम से जाना जाता है। Who is the father of microbiology और माइक्रोस माइक्रोस्कोपी? तो माइक्रोस्कोपी या फिर माइक्रोबायोलॉजी, इन दोनों के फादर किसको कहा जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा Antony van Leeuwenhoek. Antony van Leeuwenhoek को फादर ऑफ माइक्रोबायोलॉजी या फिर फादर ऑफ माइक्रोस्कोपी के नाम से जाना जाता है।
Who is known as the father of comedy? तो कॉमेडी के जनक किसको कहा जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा एरिस्टोफेंस। एरिस्टोफेंस रहेंगे जिनको कि फादर ऑफ कॉमेडी के नाम से भी जाना जाता है। Who is known as the father of biology, zoology, embryology और पॉलिटिकल साइंस? तो ये क्वेश्चन काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। किसको father of biology, zoology, embryology और पॉलिटिकल साइंस के नाम से जाना जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का एरिस्टोटल। एरिस्टोटल को फादर कहा जाता है चार चीजों का, बायोलॉजी का, जूलॉजी को, एम्ब्रियोलॉजी का और पॉलिटिकल साइंस का। Who is known as the father of sociology? ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है। सोशियोलॉजी का फादर किसको कहा जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का अगस्त कॉम्टे। अगस्त कॉम्टे रहेंगे जिनको कि फादर कहा जाता है सोशियोलॉजी का। Who is the father of Indian palaeobotany? तो इंडियन पैलियोबोटनी के फादर किसको कहा जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा बीरबल सहनी। बीरबल सहनी को फादर ऑफ इंडियन पैलियोबोटनी के नाम से जाना जाता है। Who is the father of classification और फादर ऑफ टैक्सोनॉमी? तो फादर ऑफ क्लासिफिकेशन और फादर ऑफ टैक्सोनॉमी के नाम से किसको जाना जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा कार्ल लिनेअस। कार्ल लिनेअस को फादर ऑफ क्लासिफिकेशन और साथ ही साथ फादर ऑफ टैक्सोनॉमी बोला जाता है। Who is known as the father of evolution? तो इवोल्यूशन का फादर किसको बोला जाता है? विकासवाद। तो हमारा आंसर इस क्वेश्चन का इंपॉर्टेंट रहेगा, हमारा आंसर हो जाएगा चार्ल्स डार्विन। चार्ल्स डार्विन को फादर बोला जाता है इवोल्यूशन का। एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम्स में पीछे काफी बार पूछा जा चुका है। Who is known as the father of plant breeding? तो प्लांट ब्रीडिंग के फादर किसको कहा जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा बीपी पाल। बीपी पाल रहेंगे जिनको फादर ऑफ प्लांट ब्रीडिंग बोला जाता है। Who is known as the father of green revolution? तो ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट रहेगा आपका। ग्रीन रिवॉल्यूशन जो होता है ये एग्रीकल्चर से रिलेटेड रहेगा, इसके फादर किसको बोला जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा M S Swaminathan. M S Swaminathan. यहाँ पे इंडिया की बात करी जा रही है, father of green revolution in India. Bharat में एम एस स्वामीनाथन को फादर ऑफ ग्रीन रिवॉल्यूशन बोला जाता है। Who among the following is the father of periodic table? तो पीरियोडिक टेबल के फादर कौन है? तो हमारा आंसर हो जाएगा डेमिट्री मेंडेलेव। डेमिट्री मेंडेलेव रहेंगे जिनको कि फादर ऑफ पीरियोडिक टेबल के नाम से जाना जाता है और ये क्वेश्चन भी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रहता है। Who is known as the father of Indian constitution? तो ये क्वेश्चन रिपीट हो गया है, हमने पीछे इसको क्वेश्चन को अभी डिस्कस किया है कि फादर ऑफ इंडियन रिवॉल्यूशन बोला जाता है भीमराव अंबेडकर को। बी आर अंबेडकर को फादर ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन हम बोलते हैं। Who is known as the father of vaccination, father of immunology? तो फादर ऑफ वैक्सीनेशन इंपॉर्टेंट रहेगा, वैक्सीन काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट वर्ड रहा है आपका अभी का हाल ही का। तो फादर ऑफ वैक्सीनेशन और फादर ऑफ इम्यूनोलॉजी किसको कहा जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा एडवर्ड जेनर। एडवर्ड जेनर को फादर ऑफ वैक्सीनेशन और फादर ऑफ इम्यूनोलॉजी बोला जाता है।
Who among the following is the father of biodiversity? Biodiversity का फादर किसको कहा जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा Edward O Wilson. Edward O Wilson को फादर बोला जाता है बायोडाइवर्सिटी का। Who is the father of hydrogen bomb? ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट रहेगा आपका। हाइड्रोजन बॉम्ब का फादर किसको कहा जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा एडवर्ड टेलर। एडवर्ड टेलर रहेंगे जिनको कि फादर ऑफ हाइड्रोजन बॉम्ब बोला जाता है। इन ऑप्शंस में से ही आपका रहेगा फादर ऑफ एटम बॉम्ब किसको बोला जाता है। इस क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में टाइप करके बताना है कि फादर ऑफ एटम बॉम्ब किसको बोला जाता है। Who is known as the father of geometry? तो फादर ऑफ ज्योमेट्री किसको कहते हैं? तो हमारा आंसर हो जाएगा यूक्लिड। यूक्लिड रहेंगे जिनको फादर ऑफ ज्योमेट्री बोला जाता है। Who was popularly called the father of humanism? तो मानवता का जनक, मानवतावादी जो होगा, मानवतावाद का जनक जो है वो कौन रहेगा? तो हमारा आंसर हो जाएगा पेट्रार्च। पेट्रार्च रहेंगे जिनको कि फादर ऑफ ह्यूमनिज्म बोला जाता है। Whose name is associated with father of eugenics? तो फादर ऑफ यूजेनिक्स किसको कहा जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा फ्रांसिस गैल्टन। फ्रांसिस गैल्टन को यूजेनिक का फादर कहा जाता है, फादर ऑफ यूजेनिक बोला जाता है। Who is known as the father of scientific management? Scientific management का फादर किसको कहते हैं? तो हमारा आंसर हो जाएगा फ्रेडरिक टेलर। फ्रेडरिक टेलर को फादर ऑफ साइंटिफिक मैनेजमेंट बोला जाता है। Who is the father of gene therapy? Gene therapy के फादर कौन है? तो हमारा आंसर हो जाएगा फ्रेंच एंडरसन। फ्रेंच एंडरसन को फादर ऑफ जीन थेरेपी का बोला जाता है। Who is known as the father of English poetry? English poetry के फादर किसको कहा जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा जोफ्रे चौसर। जोफ्रे चौसर को फादर ऑफ इंग्लिश पोएट्री बोला जाता है। Who is called the father of civil aviation in India? ये क्वेश्चन भी एग्जाम के लिए काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा आपका कि father of civil aviation India में किसको कहा जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा जेआरडी टाटा। जेआरडी टाटा को फादर ऑफ सिविल एविएशन बोला जाता है इंडिया में। Who is known as the father of history? History के फादर जो इतिहास है उसके पिता किसको कहा जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा हीरोडोटस। हीरोडोटस को फादर ऑफ हिस्ट्री बोला जाता है। Who is the father of blue revolution in India? Blue revolution के फादर किसको कहा जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा हीरा लाल चौधरी। हीरा लाल चौधरी को फादर ऑफ ब्लू रिवोल्यूशन बोला जाता है इंडिया में। और वर्गीस कुरियन जो रहेंगे इनको किस चीज का फादर बोला जाता है? ये हम काफी बार जो कलर रिवोल्यूशन है उसकी एक सेपरेट वीडियो है चैनल पे, उसमें हम कवर कर चुके हैं। अगर आपको ध्यान हो तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर टाइप करें।
Who is regarded as the father of Indian nuclear programme? तो भारत का जो परमाणु कार्यक्रम है, जो इंडियन न्यूक्लियर प्रोग्राम है, उसका फादर किसको कहा जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा होमी जे बाबा। होमी जे बाबा को जो बाबा एटॉमिक रिसर्च सेंटर है वो इनके नाम पे ही रखा गया है, तो होमी जे बाबा को father of Indian nuclear programme के नाम से जाना जाता है। Who is known as the father of classical mechanism? तो क्लासिकल मैकेनिज्म के फादर किसको कहा जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा आइजैक न्यूटन। आइजैक न्यूटन को फादर ऑफ क्लासिकल मैकेनिज्म के नाम से जाना जाता है। तो दोस्तों ये था हमारी वीडियो का आखिरी क्वेश्चन। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक करें। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। इसी तरीके की टॉपिक से रिलेटेड वीडियो, हर एक टॉपिक की वीडियो आपको इस चैनल पे प्रोवाइड कराई जाएगी, जो कि आपके एग्जाम्स के लिए, आने वाले एग्जाम्स जो भी रहेंगे उनके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगी। और जो टॉपिक्स हो सकते हैं, हर एक टॉपिक, जो भी टॉपिक जिससे भी एग्जाम में क्वेश्चन बनता है, हर एक टॉपिक की सेपरेट वीडियो मिलेगी आपको हमारे चैनल पे, तो आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। अगर आप EBOOK'S- बाय करना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप डिस्क्रिप्शन में जाके हमारी EBOOK'S- को बाय कर सकते हैं। धन्यवाद।